हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं टाटा स्टील के बारे में। जैसे कि कल मैंने आपको कुछ स्टॉक्स के बारे में बताया था और जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आप मेटल स्टॉक्स में कुछ बाइंग करना चाहते हो तो यहाँ पे मैंने टाटा स्टील के साथ एक और स्टॉक बताया था और बोला था कि केवल इन्हीं स्टॉक्स पर आप नज़र बना के रखें क्योंकि आने वाले टाइम में ये काफ़ी अच्छा ग्रो करते हुए नज़र आ सकते हैं। और आज के दिन टाटा स्टील में बहुत बड़ी तेज़ी देखने को मिली। यहाँ पे हम देखेंगे कि आखिर उस तेज़ी के पीछे का रीज़न क्या है और जेफरीज ने यहाँ पे एक बहुत बड़ा बयान दिया है कि आपको कुछ पर्टिकुलर स्टॉक्स बताएं जिसमें टाटा स्टील भी है कि बाइंग करनी चाहिए। साथ के साथ टारगेट्स भी बहुत बड़े आ रहे हैं और दो ऐसे स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो आपको यहाँ पे कॉर्पोरेट एक्शंस भी दिखाते हुए नज़र आने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए, आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएगी। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पे हम बात करते हैं टाटा स्टील के बारे में। तो टाटा स्टील में अगर आप यहाँ पे देखोगे आज के दिन करीबन पौने छः परसेंट के आसपास की तेज़ी थी, यानी कि 5.73% का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला आज के दिन और 119 से थोड़े से ऊपर के लेवल पर आज की क्लोजिंग टाटा स्टील की आपको देखने को मिली है, यानी कि बहुत ज़्यादा बेहतरीन मूवमेंट देखने को मिला है। पिछले पाँच दिनों में अगर हम देखें तो साढ़े ग्यारह बारह परसेंट के रिटर्न्स आपको मिल गए, यानी कि एक हफ्ते में बहुत अच्छा परफॉर्म करते हुए नजर आ रहा है और ओवरऑल यहाँ से भी बुलिश मूवमेंट नजर आ रहा है काफ़ी ज़्यादा। लेकिन पिछला एक अगर हम महीना देखें तो उतना ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं रहा है, लेकिन केवल और केवल 23 दिसंबर से लेके अभी तक अगर हम यहाँ पे देखते हैं साढ़े सोलह परसेंट के रिटर्न्स ऑलरेडी मिल चुके हैं, यानी कि पिछले एक महीने में जहाँ पे सबसे बड़ी गिरावट हो चुकी थी वहाँ से एक बेहतरीन रिकवरी भी देखने को मिल गई है। पिछले साल के रिटर्न देखोगे तो बिल्कुल अच्छे नहीं लिखेंगे, लेकिन अगर आप ये देखोगे कि जहां पर इसने अपना लोएस्ट बनाया था यानी कि 3 जून के आसपास से, वहां से अब तक अगर आप देखो तो शेयर ने साढ़े इकतालीस परसेंट यानी कि forty one point five seven percent के पॉजिटिव रिटर्न्स दे दिए हैं। आपको ये चीज़ें समझ में आएगी कि देखो ओवरऑल रिटर्न आपको भले ही कम दिख रहे हों, लेकिन जिन भी लोगों ने जब शेयर बिल्कुल नीचे चला गया वहाँ पे एंट्री ली होगी और वहाँ से अभी तक उनको चालीस बयालीस परसेंट के रिटर्न मिल गए होंगे, लेकिन किसी ने हायर साइड पे ली होगी तो उनको चार पाँच परसेंट के रिटर्न्स हैं। तो आपको ये चीज़ तो देख के चलनी पड़ेगी कि हर एक स्टॉक आपको ये नहीं है कि सौ दो सौ परसेंट रिटर्न बना के देगा, बस आपकी स्ट्रेटजी सही है या फिर नहीं, आपने एनालिस्ट की सलाह मानी है या फिर नहीं, आपने अपनी रिसर्च की है या फिर नहीं, और बिल्कुल एक अच्छे लेवल पे एंट्री लेकर हायर साइड पे प्रॉफिट बुकिंग की स्ट्रेटेजी आपको ज़रूर अपनानी चाहिए। तो ये ओवरऑल आज के दिन का माहौल रहा टाटा स्टील का। डायरेक्टली रिपोर्ट पर लेके चलता हूँ जिसमें जेफरीज ने कुछ अपने व्यू पॉइंट्स बताए हैं।
Tata Steel, हिंडाल्को, यहाँ पे अगर आप देखो इन दोनों ही स्टॉक पर जेफरीज ने बोला है कि आपको इसमें बाइंग करनी चाहिए, यानी कि अपनी रेटिंग को यहाँ पे बढ़ा दिया है। पहले इन्होंने बोला था कि ओवरऑल जो मूवमेंट है वो उन्होंने स्टेबल रखा था, लेकिन अब बोला है कि आप इसमें बाइंग कर सकते हैं इन दोनों स्टॉक में, Tata Steel और हिंडाल्को पे। और ओवरऑल इंडियन मेटल स्टॉक पर या फिर मेटल सेक्टर पे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, मेरा न्यू चैनल जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दी है, उस पर मैंने आज पहली वीडियो अपलोड की है जिसमें मैंने टॉप फोर ऐसे स्टॉक बताए जो कि 2023 में आपके पैसे डबल कर सकते हैं और फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, साथ के साथ अगर आप देखोगे अपने सेक्टर के लीडर नज़र आते हैं। तो वो वीडियो जाके देख लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा सो that वहाँ पे मैं भी जो भी कंटेंट डालूंगा वो आपको टाइमली मिल जाए। और अगर आप देखोगे वहाँ पे मैं म्यूचुअल फंड्स के बारे में भी S I P, S E P, mid cap के बेहतरीन स्टॉक्स या फिर मिड कैप के, आ, बेहतरीन म्यूचुअल फंड, इन सारी चीज़ों के बारे में जो मैं इस चैनल पर नहीं अपलोड कर पाता हूँ वो सारा कॉन्टेंट आपको वहाँ मिलने वाला है। तो मेक श्योर कि आप उसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें और जो मैंने अभी आज वीडियो डाली है वो भी आप जाके देख लीजिएगा। अब रिपोर्ट को अगर हम कंटिन्यू करें तो यहाँ पे आप देखोगे कि ग्लोबल ब्रोकरेज हाउस जेफरीज ने इंडियन मेटल सेक्टर पर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव व्यू पॉइंट दिया है और जिस अकॉर्डिंग चाइना ने अपनी कोविड पॉलिसी में थोड़ा सा ईज प्रोवाइड करा दिया है, अब यहाँ से इस पर्टिकुलर सेक्टर को काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिल रहा है। अगर हम यहाँ पे देखें तो इन्होंने बोला है कि Tata Steel पे भी काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा सिनेरियो बनते हुए नज़र आ सकता है, जिसके टारगेट अगर आप देखोगे तो डेढ़ सौ रुपये के निकल के आए हैं, वन फिफ्टी रुपीज़ के टारगेट दिए हैं। एक सौ उन्नीस पर ट्रेड कर रहा है आज की तेज़ी के बाद और 150 के टारगेट आप यहाँ पे आपको जेफरीज ने दे दिए हैं Tata Steel के। साथ के साथ हिंडाल्को के बारे में भी अगर हम बात करें तो छह सौ रुपये के टारगेट जो हैं वो दे दिए हैं जेफरीज ने। आगे अगर हम बात करते हैं कुछ और भी स्टॉक इन्होंने बताए हैं जिन्होंने होल्ड की रेटिंग दी है, यानी कि इन दो स्टॉक पर तो बाइंग की है हिंडाल्को और Tata Steel, साथ के साथ कुछ होल्ड की रिकमेंडेशन भी है जैसे कि कोल इंडिया जिसका टारगेट दो सौ बीस टू ट्वेंटी का है, और अगर आप देखोगे तो एक सेल की रिकमेंडेशन भी दी है, अंडर परफॉर्म बोला है इनको जे एस डब्ल्यू स्टील जिसका जो टारगेट प्राइस है वो फोर सेवेंटी का है। तो यहाँ पे करीबन करीबन चार ऐसे स्टॉक निकल के आए जिन पे जेफरीज ने अपना व्यू पॉइंट दिया। सबसे पहला Tata Steel, एक बेहतरीन टारगेट के साथ बाइंग की रिकमेंडेशन। फिर अगर हम बात करें हिंडाल्को, अच्छा टारगेट दिया है और बाइंग की रिकमेंडेशन दी है। फिर एक होल्ड की रिकमेंडेशन निकल के आई है कोल इंडिया पर और जेएसडब्ल्यू पर सेल की रिकमेंडेशन निकल के आई है। तो चारों स्टॉक डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे आपको टारगेट के साथ स्ट्रेटजीज बताई गई हैं। अब आप कौन सी स्ट्रेटेजी फॉलो करते हो वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा, बाकी इन सारी चीज़ों से आप हेल्प ले सकते हो अपनी रिसर्च में। अब बात कर लेते तो दो ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि आपको यहाँ पे कॉर्पोरेट एक्शन दिखाते हुए नजर आने वाले हैं।
पहला जो स्टॉक निकल के आता है वो है सिक्योर क्रेडेंशियल्स लिमिटेड, एक सौ बाईस तेईस के आसपास नज़र आता है मार्केट में ट्रेड करते हुए। आ, सबसे पहले बता देता हूँ अब से यहाँ पे आपको जो सर्किट वाला शेयर है, अपर सर्किट लोअर सर्किट का सिनेरियो चलता है, लेकिन रिटर्न्स बहुत ज़्यादा बेहतरीन बन जाते हैं इसी मामले में। अब रिटर्न्स तो आपने यहाँ पे देख लिए, लेकिन कंपनी का जो फाइनेंशियल्स है बिल्कुल बेकार है, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ जस्ट बिकॉज कि अगर आपको कोई शेयर करता है कि आप इसमें इन्वेस्ट कर दो तो आप कम से कम ये देख लो कि फाइनेंशियल्स इन्वेस्ट करने लायक है भी, आप उसमें पैसा लगा तो रहे हो लेकिन क्या आपका पैसा बचेगा भी या फिर नहीं, वो सारी चीज़ें देख लो। तो इसलिए ये आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि फाइनेंशियल्स बिल्कुल अच्छे नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पे कंपनी आपको बोनस दे रही है थ्री रेशियो वन का। चार जनवरी 2023 एक्स डेट निकल के आती है, तो आप इसमें ध्यान में रख सकते हो। अगर आपको फाइनेंशियल देखने के बाद भी अगर अट्रैक्टिव लगता है जस्ट बिकॉज ऑफ रिटर्न तो आपकी कॉल है, बाकी आप इग्नोर कर सकते हो। सेकंड हमारा यहाँ पे स्टॉक निकल के आता है बेल्सन एंटरप्राइजेज लिमिटेड, 170 के आसपास मार्केट में ट्रेड करते हुए नजर आता है। अगर हम यहाँ पे बात करें तो ओवरऑल अच्छा है और इसमें 100% की रिकमेंडेशन है एनालिस्ट की। और आप यहाँ पे ये भी देख पाओगे अपने सेक्टर के पीई से आधे पीई पर ट्रेड भी कर रहा है, तो ये भी एक अच्छी चीज़ निकल के आती है। कंपनी यहाँ पे आपको साढ़े सात रुपये पर शेयर का डिविडेंड दे रही है, 11 जनवरी 2023 की एक्स डेट निकल के आती है, यानी कि इससे पहले पहले अगर आपने पोजीशन बना ली तो डेफिनेटली आपको साढ़े सात रुपये पर शेयर का जो डिविडेंड है वो मिल जाएगा। तो फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरा दूसरा चैनल जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराई है वो भी जाके आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को भी देख लीजिएगा, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वो भी लाइक कर लीजिएगा और मेक श्योर कि आप बेल आइकन को प्रेस कर लें सो that आपको सारी नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे। धन्यवाद।